Welcome to Unique Web School. अगर आप लोग Restaurant Website क्रिएट करना चाहते हो तो इस वीडियो आपके लिए। इस वीडियो में Bhojon नाम का एक स्क्रिप्ट इंस्टॉल करने आपको दिखाने वाला हूँ। इस स्क्रिप्ट के ज़रिए आप लोग अगर Restaurant Website क्रिएट करते हो तो आप लोग इस स्क्रिप्ट को बाई करके यूज़ कर सकते हो, ठीक है। ये जो स्क्रिप्ट है इसको अगर आपको बाई करना है तो आप लोग कैट कॉर्नर में आ जाइए और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो Bhojon best restaurant management software with restaurant website, ठीक है। आप लोग आपका जो Restaurant है उसको मैनेजमेंट कर सकते हो और Restaurant का खुद का जो वेबसाइट है वो भी होगा, ठीक है। और इसका जो रेगुलर लाइसेंस है वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो 99 डॉलर है, लेकिन अभी ऑफर चल रहा है इसलिए इसका जो प्राइस है वो आप लोग देख सकते हो फोर्टी नाइन डॉलर है, ठीक है। तो इसको बाई करके आप लोग बेस्ट आपका जो Restaurant Website है वो क्रिएट कर सकते हो। इसको किस तरह से इंस्टॉल करते हैं वो हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए इसका जो लाइव प्रीव्यू है वो अगर आप लोग देखना चाहते हो तो यहाँ पर लाइव प्रीव्यू में क्लिक करके इसका लाइव प्रीव्यू देख सकते हो। और यहाँ पर स्क्रीनशॉट में अगर क्लिक करते हो तो ये जो Restaurant है ये किस तरह से है वो यहाँ पर आपका स्क्रीनशॉट में दिखाई देगा, ठीक है। इस तरह का वेबसाइट होगा और यहाँ पर आपका मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर का जो भी फीचर वगैरह है वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। और यहाँ पर इस तरह का मेनू वगैरह होगा, ठीक है। तो आप लोग खुद ही इसका लाइव प्रीव्यू देख लीजिएगा। मैं इसको किस तरह से इंस्टॉल करते हैं वो आपको मैं दिखाता हूँ। और भी कुछ जानना है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको ये जो सॉफ्टवेयर है इसको किस तरह से सेटिंग वगैरह करते हैं वो भी आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो चलिए ये जो इसकी भी इसको इंस्टॉल करके आपको दिखाते हैं। इसको इंस्टॉल करने से पहले आपको इसको डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड करके आपको यहाँ पर इस तरह का फाइल मिलेगा, ठीक है। ये जो फाइल है ये जिप फॉर्मेट में है, इसको हम लोगों को क्या करना है, अनजिप करना है, ठीक है। तो चलिए इसको हम लोग अनजिप करते हैं। यहाँ पर हम लोग राइट बटन क्लिक करते हैं और यहाँ पर एक्सट्रैक्ट फाइल में क्लिक करते हैं और यहाँ पर अगर ओके में क्लिक करते हैं तो हमारा जो फाइल है वो यहाँ पर अनजिप हो जाएगा, ठीक है। ये रहा हमारा फाइल अनजिप हो चुका है। इस तरह का फोल्डर आपको मिलेगा, इस फोल्डर के अंदर जाना है और यहाँ पर Bhojon के अंदर जाना है और यहाँ पर देख सकते हो Bhojon का डॉक्यूमेंट फाइल है। ये जो फाइल है इसको अगर आप लोग ओपन करते हो तो किस तरह से इंस्टॉल करते हो वही आपको इस फाइल के अंदर आपको दिखाएगा। लेकिन ये जो वीडियो आप लोग देख रहे हो इसलिए आपको ये डॉक्यूमेंट देखने की अभी कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये जो Bhojon नाम का जो जिप फाइल है इसको हम लोगों को क्या करना है, हमारा जो सर्वर है उसमें अपलोड कर देना है, ठीक है। तो चलिए हम लोग इसको अपलोड करते हैं हमारा सर्वर में। तो मैं मेरा सी पैनल को यूज़ करता हूँ मेरा सर्वर के अंदर। तो मेरा सी पैनल को मैं ओपन किया हूँ। उसके बाद यहाँ पर हम लोग जाएंगे फाइल मैनेजर के अंदर। यहाँ पर जाते हैं फाइल मैनेजर के अंदर, ठीक है। फाइल मैनेजर के अंदर जाके हम लोग जाएंगे पब्लिक एच टी एम एल में। यहाँ पर हम लोग जाते हैं पब्लिक एच टी एम एल में और पब्लिक एच टी एम एल के अंदर हम लोग अपलोड बटन में क्लिक करते हैं और हमारा जो फाइल है उसको हम लोग यहाँ पर अपलोड कर देंगे। यहाँ पर सिलेक्ट फाइल में क्लिक करते हैं ओके, और यहाँ पर हम लोग अपलोड कर देते हैं Bhojon जो स्क्रिप्ट है उसको यहाँ पर। ओके, यहाँ पर हमारा जो Bhojon स्क्रिप्ट है वो यहाँ पर अपलोड हो जाएगा। अपलोड होने के बाद हम लोग इसका जो नेक्स्ट प्रोसेस होगा वो आपको दिखाएंगे और आपको स्टेप बाय स्टेप इंस्टॉल करना आपको सिखाएंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग वेट करते हैं इसको अपलोड होने तक, उसके बाद आपको दिखाते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारा हंड्रेड परसेंट अपलोड हो चुका है। तो हम लोग यहाँ पर गो बैक में जाते हैं और यहाँ पर गो बैक में जाके ये जो फाइल है इसको हम लोग यहाँ पर करेंगे अनजिप, ठीक है। तो यहाँ पर राइट बटन क्लिक करते हैं और यहाँ पर स्टक में क्लिक करते हैं, यहाँ पर स्टक में। ओके, और यहाँ पर स्टक फाइल में अगर क्लिक करते हो तो हमारा जो फाइल है वो यहाँ पर अनजिप हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट प्रोसेस में जाएंगे। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारा फाइल यहाँ पर अनजिप हो चुका है, सारा फाइल यहाँ पर आ चुका है। इसको क्या करना है, यहाँ पर क्लोज में क्लिक करना है और यहाँ पर आपका जो डोमेन है उसको अभी आ, ओपन करना है, ठीक है। तो मेरा जो डोमेन है उसको मैं ओपन करता हूँ। यहाँ पर मेरा डोमेन को मैं ओपन करूँगा। यहाँ पर ये रहा मेरा डोमेन, इसको मैं ओपन करता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो इस तरह का ऑप्शन दिख रहा है, एरर दिख रहा है। तो हम लोग क्या करेंगे, हमारा डोमेन स्लैश इंस्टॉल लिखकर इंटर करेंगे, स्लैश इंस्टॉल, ठीक है। ओके, स्लैश इंस्टॉल लिखकर इंटर करते हैं और यहाँ पर देख सकते हो हमारा जो इंस्टॉलेशन का जो प्रोसेस होगा वो यहाँ पर आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। तो अभी क्या करना है, वेरिफिकेशन करना है। वेरिफिकेशन करने के लिए एवेंडो जो यूज़र आईडी है वो यहाँ पर आपको देना है। तो मैं यहाँ पर मेरा जो यूज़र आईडी है वो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपका जो लाइसेंस की होगा, लाइसेंस की आपको डालना है, ठीक है। तो मेरा जो लाइसेंस की है वो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। आपका जो लाइसेंस की होगा वो आपको यहाँ पर डालना है, ठीक है। लाइसेंस की डालने के बाद यहाँ पर नेक्स्ट बटन में क्लिक करना है। मैं यहाँ पर नेक्स्ट बटन में क्लिक करता हूँ और यहाँ पर देख सकते हो हमारा लाइसेंस आ चुका है। यहाँ पर कॉन्ग्रेचुलेशन सर्वर मीट रिक्वायरमेंट, हमारा जो सारा रिक्वायरमेंट है वो यहाँ पर मीट हो रहा है। हम लोग स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे और यहाँ पर देख सकते हो server does not meet following requirement. Okay, safe mode को ऑफ करना है तो हम लोग फिलहाल नहीं करेंगे। आ, यहाँ पर हम लोग सारा फाइल सही है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर नेक्स्ट बटन में क्लिक करेंगे। यहाँ पर मैं नेक्स्ट बटन में क्लिक कर देता हूँ। ओके, उसके बाद यहाँ पर आपको database name, database user name, database password और यहाँ पर होस्ट नेम, यहाँ पर लोकल होस्ट है, यहाँ पर लोकल होस्ट ही रहेगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग डाटाबेस को क्रिएट करते हैं, ठीक है। चलिए इस बार हम लोग डाटाबेस क्रिएट करते हैं, उसके बाद हम लोग नेक्स्ट प्रोसेस में जाएंगे, ठीक है। तो डाटाबेस क्रिएट करने के लिए हम लोग जाएंगे हमारे सी पैनल के अंदर, मेन सी पैनल के अंदर। उसके बाद हम लोग जाएंगे यहाँ पर देखेंगे डाटाबेस नाम का ऑप्शन हम लोग यहाँ पर फाइंड करेंगे। यहाँ पर देख सकते हो डाटाबेस नाम का ऑप्शन है और यहाँ पर आपको जाना है माई एसक्यूएल डाटाबेस, ठीक है। यहाँ पर आपको जाना है, यहाँ पर आपको डाटाबेस क्रिएट करना है और उसके बाद डाटाबेस का जो यूज़र है वो भी क्रिएट करना है और डाटाबेस और यूज़र को दोनों को कनेक्ट कर देना है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर क्रिएट न्यू डाटाबेस, यहाँ पर हम लोग डाटाबेस का नाम देंगे। हम लोग क्या नाम देंगे, हम लोग यहाँ पर Unique Web School यही नाम दे देते हैं, ठीक है। हमारा यूट्यूब चैनल का नाम देते हैं, आप लोग कुछ भी नाम यहाँ पर दे सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं दे देता हूँ, ये हमारा डाटाबेस का नेम है। तो हम लोग क्या करेंगे, क्रिएट डाटाबेस यहाँ पर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ क्रिएट डाटाबेस में और यहाँ पर हमारा जो डाटाबेस है वो यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। इसको आप लोग सेव कर लीजिएगा। तो हम लोग गो बैक में जाएंगे और यहाँ पर डाटाबेस के लिए डाटाबेस यूज़र क्रिएट करेंगे, इसलिए हम लोग स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो एडिट न्यू यूज़र, ठीक है। तो यहाँ पर यूज़र नेम है, आप लोग कुछ भी यहाँ पर यूज़र नेम दे सकते हो। मैं यहाँ पर नाम टाइप कर देता हूँ, यही नाम U S E R user दे देता हूँ। ये हमारा यूज़र नेम है और इसके लिए हम लोगों को पासवर्ड क्रिएट करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर पासवर्ड और यहाँ पर अगेन पासवर्ड दोबारा से आपको टाइप करना है, ठीक है। तो हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग पासवर्ड को जनरेट करेंगे, इसलिए यहाँ पर पासवर्ड जनरेटर में क्लिक करते हैं और ये जो पासवर्ड हम लोग को जनरेट करके दिया है इसको कॉपी करेंगे, यहाँ से कॉपी करते हैं और यहाँ पर हम लोग दे देते हैं, ठीक है। हमारा पासवर्ड को यहाँ पर सेव करते हैं हम लोग। उसके बाद यहाँ पर I have copy में क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर यूज पासवर्ड में क्लिक करना है, तो आपका पासवर्ड यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर क्रिएट यूज़र में क्लिक करना है, यहाँ पर क्रिएट यूज़र यहाँ पर क्लिक करना है, तो आपका जो यूज़र है वो यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। तो ये रहा हमारा यूज़र। तो ये जो यूज़र है और हमारा जो डाटाबेस हम लोग क्रिएट किया है उसको कनेक्ट करना है, तो इसलिए हम लोग गो बैक में जाएंगे और यूज़र और डाटाबेस को कनेक्ट करेंगे। इसलिए हम लोग स्क्रॉल डाउन करते हैं और यहाँ पर एडेड यूज़र टू डाटाबेस यहाँ पर आपको दिखेगा, यहाँ पर आपको कनेक्ट करना है। इसलिए हम लोग हमारा जो डाटा यूज़र है उसको सिलेक्ट करते हैं, उसके बाद यहाँ पर डाटाबेस को सिलेक्ट कर देते हैं, ये हमारा डाटाबेस है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर एडेड में क्लिक करना है, तो मैं यहाँ पर एडेड में क्लिक कर देता हूँ। एडेड में क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऑल में टिक मार देना है और यहाँ पर मैक्स चेंज में अगर आप लोग क्लिक कर देते हो तो ये आपका डाटाबेस और डाटाबेस यूज़र कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद ये जो यूज़र और डाटाबेस है इसको कॉपी करना है, यहाँ से हम लोग कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पर कॉपी कर ले हैं और उसके बाद यहाँ पर हम लोग सेव करेंगे हमारा नोटपैड के अंदर, ठीक है।
डाटाबेस क्रिएट करने के बाद यहाँ पर आपको डाटाबेस का नेम देना है। तो मेरा जो डाटाबेस का नेम है मैं यहाँ पर डालूंगा, ठीक है। ये हमारा डाटाबेस का नेम है, इसको मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। डाटाबेस यूज़र नेम, मेरा जो डाटाबेस के यूज़र नेम है वो यहाँ पर मैं डालता हूँ, ठीक है। ये हमारा डाटाबेस के यूज़र नेम है। डाटाबेस पासवर्ड, ठीक है, डाटाबेस पासवर्ड ये रहा हमारा डाटाबेस पासवर्ड, इसको हम लोग कॉपी करके यहाँ पर डालते हैं। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट बटन में क्लिक करना है। मैं यहाँ पर नेक्स्ट बटन में क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर देख सकते हो हमारा आ, कितने टाइम लिया है, ऑलमोस्ट वन मिनट का ऊपर लिया है इसको इंस्टॉल होने के लिए। तो हम लोग वेट करते हैं। यहाँ पर देख सकते हो प्लीज़ वेट, यहाँ पर काउंटडाउन चल रहा है, तो हम लोग वेट करते हैं। उसके बाद हम लोग आपको आ, ये जो फुल इंस्टॉलेशन प्रोसेस है वो यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है ऑलरेडी। तो हम लोग वेट करते हैं इसको इंस्टॉल होने तक, ठीक है। उसके बाद हम लोग आपको दिखाएंगे, आ, ये इसके बाद जो स्टेप होगा वो आपको मैं दिखाऊंगा, ठीक है। वेट करते हैं। यहाँ पर देख सकते हो हमारा नेक्स्ट प्रोसेस आ चुका है। यहाँ पर आपको क्या करना है, आपका जो एडमिन है उसका ईमेल आपको डालना है। तो आपका जो ईमेल होगा वो यहाँ पर डालना है। मेरा ईमेल यहाँ पर मैं डाल देता हूँ और पासवर्ड आपको देना है, तो मैं यही पासवर्ड दे देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। ये पासवर्ड यहाँ पर दे देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट बटन में क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर नेक्स्ट बटन में क्लिक कर दिया हूँ और यहाँ पर देख सकते हो कंप्लीट इंस्टॉलेशन यूनिट, देख सकते हो यहाँ पर your application has been successfully install यहाँ पर ऑप्शन दिखा रहा है। तो हमारा जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है। तो हम लोग क्या करेंगे, फिनिश इंस्टॉलेशन प्रोसेस में क्लिक करते हैं यहाँ पर न्यू टैब ओपन करके। और यहाँ पर देख सकते हो हमारा यहाँ पर डिलीट करने के लिए बोल रहा है delete now, please delete installation to run your application, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर डिलीट बटन में क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर डिलीट नाउ में क्लिक करते हैं और यहाँ पर देख सकते हो इंस्टॉलर सक्सेसफुली डिलीटेड, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर लॉन्च नाउ में क्लिक करते हैं, ठीक है।
और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारा जो restaurant है वो यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है। और यहाँ पर जो भी इमेज वगैरह है वो आपको सेटअप करना है। यहाँ पर देख सकते हो इमेज लगाना है यहाँ पर स्लाइडर में। और यहाँ पर ये जो टेक्स्ट वगैरह है ये आपको चेंज करना है। और यहाँ पर सारा कुछ आप लोग चेंज कर सकते हो आपका एडमिन एरिया में लॉगिन करके। और पिक्चर वगैरह आपको लगाना है, ठीक है। और यहाँ पर मेनू वगैरह में क्लिक करके आपका जो मेनू होगा वो आपको लगाना है एडमिन एरिया से, ठीक है। तो ये जो सारा सिस्टम है इसको किस तरह से एडिट करते हैं, किस तरह से मेनू ऐड करते हैं, किस तरह से मैनेज करते हैं, वो अगर आप लोग नहीं जानते हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं आपको बताऊंगा किस तरह से जो वेबसाइट है इसको सेटअप करते हैं, ठीक है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आप लोग मेरे चैनल पे न्यू हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे साथ बने रहिए। Thanks.